स्वागत है आप सभी का आपकी अपनी YouTube channel iLawTalks पर। मैं डॉक्टर इरशाद खानम आज फिर आपके सामने एक नए वीडियो और एक नए टॉपिक के साथ। आज का हमारा विषय है उपनिधाता के कर्तव्य, जो कि भारतीय संविदा अधिनियम अठारह के अंतर्गत दिया गया है। आज हम पढ़ेंगे उपनिधाता के कर्तव्य को, परंतु उसके पहले जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कोने में एक बेल आइकन दिया गया है, अगर आप उसको क्लिक कर देंगे तो मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूँगी उसका नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुँच जाएगा। उपनिधाता के कर्तव्य क्या होते हैं उसको पढ़ने से पहले हम ये देख लेते हैं कि उपनिधाता होता कौन है। अधिनियम की धारा 148 में उपनिधाता के बारे में बताया गया है। उपनिधाता वह व्यक्ति होता है जो किसी विशेष उद्देश्य के लिए अपने माल या वस्तु को उपनिहिति को प्रदान करता है, मतलब उपनिहिति को सौंप देता है। उपनिधाता और उपनिहिति को समझने के लिए जो लोग पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं वो प्ले लिस्ट में जाकर और इसके पहले वाले वीडियो को देख ले तो उनको उपनिधाता और उपनिहिति जो है वो अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो उपनिधाता के कुछ कर्तव्य हैं जो भारतीय संविदा अधिनियम अठारह सौ बहत्तर की अलग-अलग धाराओं में दिए गए हैं, मतलब सीक्वेंस में नहीं है, अलग-अलग सेक्शन में उनके अलग-अलग कर्तव्यों को बताया गया है। तो हम इसके पहले कर्तव्य की बात करते हैं, उपनिहित माल की सुपुर्दगी देने का कर्तव्य। धारा 148 के अंतर्गत उपनिधान तभी पूरा होता है जब उपनिधाता उपनिहित माल की सुपुर्दगी उपनिहिति को दे देता है। ऐसी सुपुर्दगी वास्तविक या विवक्षित हो सकती है। देखिए, उपनिहित माल की सुपुर्दगी देने का कर्तव्य, अगर उपनिधाता जो है वो अपना माल उपनिहिति को किसी उद्देश्य की पूर्ति के लिए दे रहा है तो फिर ये आवश्यक हो जाता है कि वह उस माल का वास्तविक कब्जा उसको दे, और अगर वास्तविक कब्जा ना दे रहा हो तो विवक्षित रूप से वो कब्जा उसके सुपुर्द करे। अभी वास्तविक और विवक्षित और ये इसको समझने के लिए जो लोग पहली बार देख रहे हो, थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा हो तो वो पहले वाले वीडियो को देख ले तो क्लियर होता जाएगा। सेकंड वाला पॉइंट हमारा है उपनिहित माल की त्रुटियों को प्रकट करने का कर्तव्य। अगर उपनिधाता कोई माल है जो उपनिहिति को दे रहा है और अगर उसके माल में कोई मिस्टेक है, कोई गलती है, कोई खराबी है, तो उसका ये कर्तव्य बनता है कि वो उस खराबी को उपनिहिति को बता दे।
तो धारा 150 के अंतर्गत उपनिधाता का यह कर्तव्य है कि माल में कोई ऐसी त्रुटि हो, कोई ऐसी मिस्टेक हो जिसकी वजह से उपनिहिति को नुकसान हो सकता हो, तो उसकी जानकारी देना उसको लिए आवश्यक होता है। अब कौन सा माल है, तो माल को भी मतलब आप जिस माल का उपनिधान कर रहे हो, जी किसी माल को आप किसी व्यक्ति को दे रहे हो, तो उस माल को देने के दो तरीके यहाँ उन्होंने बताए हैं। कौन कौन से? पहला है यदि निःशुल्क उपनिधाता है, अगर आप किसी को निःशुल्क रूप से कोई वस्तु दे रहे हो तब क्या आपका कर्तव्य बनेगा? तो निःशुल्क उपनिधाता हो तब उन्हीं त्रुटियों को बताने का कर्तव्य होगा जिन्हें माल सौंपते समय वह जानता था। अगर मान लीजिए कि कोई ऐसा व्यक्ति है जो कि कोई वस्तु एक व्यक्ति को उपनिहित के रूप में, उपनिधान के कॉन्ट्रैक्ट के रूप में निःशुल्क रूप से दे रहा हो और वो जानता है कि वो जिस वस्तु को दे रहा है उसमें कोई मिस्टेक है, तो उसका एक कर्तव्य बनता है कि वो माल को उसको सौंपने से पहले ये बता दे कि इसके अंदर अंदर ये मिस्टेक है। जैसे एक एग्जांपल देखिए, ए जो है वो एक घोड़ा बी को उधार देता है, मतलब निःशुल्क दे रहा है, उससे कोई शुल्क नहीं ले रहा, वो अपना घोड़ा उसको दे रहा है कि मेरे घोड़े पे जो तुझे कहीं जाना है तो तू मेरा घोड़ा ले जा। लेकिन ए ये जानता है कि उसका घोड़ा जो है वो दुष्ट है, उसका घोड़ा थोड़ा सा बदमाश टाइप का है और ये बात वो बी को नहीं बताता है। अब बी क्या करता है, वो घोड़े पर बैठता है और घोड़े पे से गिर पड़ता है, क्योंकि घोड़ा जो है वो दुष्ट घोड़ा है, तो वो बी को अपनी पीठ पे से गिरा देता है और बी को जो है चोट लगती है। अब बी को जो नुकसान हुआ है उसकी भरपाई जो है वो ए को करनी होगी, भले ही उसने फ्री में वो घोड़ा उसको चलाने के लिए दिया हो, तब भी उसको ये पता था कि इस मेरे घोड़े में ये त्रुटि है, ये दुष्ट है, ये अगर बैठेगा तो ये उसको गिरा देगा, ये बात वो पहले से जानता था, लेकिन उसने उसको नहीं बताई और उसकी वजह से उसको नुकसान हुआ है, तो उसकी भरपाई के लिए वो जिम्मेदार होगा। दूसरा हमारा इसी का भाग है, यदि सशुल्क उपनिधाता है, अगर उसने ऐसी कोई वस्तु का उपनिधान किया है जिसका उसने कोई शुल्क लिया हो, अगर उसने ऐसा कोई उपनिधान किया है, ऐसा कोई माल की सुपुर्दगी दी है, तो वो सशुल्क उपनिधान हो गया। और सशुल्क उपनिधान है तो उन सब त्रुटियों के लिए वो दायी होगा जो माल देते समय वो जानता हो या नहीं जानता हो। जैसे बी कि एक गाड़ी जो है वो ए किराए पर लेता है, गाड़ी की ब्रेक जो है वो ख़राब है, ये बात जो है ए नहीं जानता। अब गाड़ी किसकी है? ए की गाड़ी है। बी उस गाड़ी को किराए पे लेता है, गाड़ी के ब्रेक ख़राब है, ए इस बात को नहीं जानता है, लेकिन वो अपनी गाड़ी को किराए से देता रहता है। अब जब वो बी जो है वो गाड़ी चलाता है, चूँकि उसमें ब्रेक ख़राब थे, उसका एक्सीडेंट हो जाता है और वो घायल हो जाता है। तो इस नुकसानी के लिए ए को ज़िम्मेदार माना, चाहे भले ही उसको इस त्रुटि के बारे में पता नहीं था, पर चूँकि उसने किराए से गाड़ी दी थी, उसका शुल्क लिया था, सशुल्क उपनिधान किया था, तो इस वजह से वो दायी होगा नुकसानी की भरपाई के लिए। तो उपनिहित माल की त्रुटियों को प्रकट करने के कर्तव्य को हमने दो हिस्सों में डिवाइड किया था। यदि निःशुल्क उपनिधाता है तो उस कंडीशन में उसका क्या कर्तव्य बनेगा, यदि सशुल्क उपनिधाता है तो उस कंडीशन में उसका क्या कर्तव्य बनेगा। तो जहाँ निःशुल्क है वहाँ पर वो केवल उस नुकसानी जो कि उसको पता थी और उसने बताई नहीं थी और उससे अगर कोई नुकसान हुआ हो तो उसके लिए दायी होगा, लेकिन सशुल्क में वह हर उन मिस्टेक के लिए दायी होगा जो वो जानता था या जो वो नहीं जानता था। तीसरा हमारा पॉइंट है आवश्यक खर्चों के प्रति संदाय का कर्तव्य। उपनिधाता का यह कर्तव्य होता है कि वह उपनिहिति को उन सभी खर्चों का भुगतान करे जो पारिश्रमिक लिए बिना किया हो, जो कार्य को करने के लिए उसके द्वारा खर्च किए गए हों। जैसे कि मान लें कि कोई व्यक्ति है और उसने अपनी कोई वस्तु किसी अन्य व्यक्ति को बिना किसी पारिश्रमिक के, मतलब बिना कोई मेहनताना लिए, बिना कोई पैसा लिए, उसने वो वस्तु को अपने पास रख लिया है। लेकिन अगर उस वस्तु में कोई ऐसी चीज़ हो जाती है कि उस ख़राब हो गई है, कुछ भी ऐसा हो गया कि उस, जिसने उसको अपने पास रखा उपनिहिति ने, उसको कुछ अब पैसा खर्च करना पड़ा, तो फिर वो उसकी भरपाई उपनिधाता से ले लेगा। जैसे एग्जाम्पल देखिए, रमेश जो है वो अपना घोड़ा सुरेश के अस्तबल में बिना पारिश्रमिक के रखने को तैयार हो जाता है। मतलब कि बिना मेहनताना लिए, बिना किसी उसके कि मैं आपसे कोई पैसा नहीं लूँगा, आप अपने घोड़े को मेरे यहाँ पर अस्तबल में रख सकते हो। तो रमेश जो है अपना घोड़ा सुरेश के अस्तबल में बिना पारिश्रमिक के रखने को तैयार हो जाता है। परंतु रमेश जो है घोड़े को दाना खिलाता है, घास खिलाता है। अब दाना और घास खिलाने पर जो उसको खर्च हुआ उसका भुगतान सुरेश करने को बाध्य है, क्योंकि उसने घोड़े को रखने की पारिश्रमिक के बिना रखने की रजामंदी दी थी। उसने ये नहीं कहा था कि मैं घोड़े को खा दाना घास भी अपनी तरफ से खिलाऊंगा। तो ये कुछ ऐसे खर्चे थे जो आवश्यक खर्चे थे, तो ये आवश्यक खर्चों का भुगतान करने का कर्तव्य उसका है। चौथा हमारा पॉइंट है क्षतिपूर्ति करने का कर्तव्य। क्षतिपूर्ति कैसे? धारा एक सौ उनसाठ के अनुसार यदि किसी उपनिधाता ने कोई माल निःशुल्क दिया हो तो उसे अधिकार होगा कि वह किसी भी समय ऐसे माल को वापस ले ले, चाहे ऐसा माल विनिर्दिष्ट समय या उद्देश्य के लिए ही क्यों ना दिया गया हो, लेकिन अगर वह विनिर्दिष्ट समय उद्देश्य के पूरा होने से पहले माल वापस लेता है तो उसका यह कर्तव्य होता है कि उससे उपनिहिति को जो क्षति हुई है, जो नुकसान हुआ है, वो उसकी भरपाई करे। देखिए, निःशुल्क रूप से अगर आप किसी व्यक्ति को कोई अपना ऐसा माल दे रहा हो एक निश्चित समय के लिए, कि एक विनिर्दिष्ट समय के लिए या किसी उद्देश्य की पूर्ति के लिए आपने उसको दे दिया, लेकिन उद्देश्य के पूरा होने से पहले या जो समय अवधि आपने उसको दी थी उसका पूरा होने से पहले अगर आप माल वापस ले लेते हो और उसकी वजह से अगर उपनिहिति को कोई नुकसान ही हुई है तो आपको उसकी क्षतिपूर्ति करनी होगी। एग्जाम्पल देखिए, रमेश जो है अपनी साइकिल दस दिन के लिए कमल को चलाने के लिए निःशुल्क देता है। दस दिन का जो है आ, कमल को कोई काम है और उसके लिए वो रमेश से साइकिल लेता है और रमेश उसको फ्री में साइकिल देने के लिए तैयार हो जाता है और उसको साइकिल दे देता है। सात दिन छः दिन तक तो जो है कमल साइकिल को चलाता है, लेकिन जैसे ही सातवां दिन होता है रमेश जो है वो सातवें दिन कमल से अपनी साइकिल को वापस ले लेता है। कमल को क्या होता है, क्योंकि चूँकि उसको दस दिन का काम रहता है, तीन दिन उसके और बचे हैं, अब उस तीन दिन के लिए वो क्या करता है कि कहीं दूसरी जगह से साइकिल जो है वो किराए से लेता है और दस रुपये प्रतिदिन के हिसाब से उसको साइकिल किराए से लेनी पड़ती है। रमेश जो है वो अपनी साइकिल को क्या करता है, कमल से लेके पंद्रह रुपये प्रतिदिन के हिसाब से वो साइकिल को किसी और को किराए पे दे देता है। अब यहाँ रमेश का एक कर्तव्य हो गया कि वो जो पाँच रुपये प्रतिदिन का फ़ायदा उसको हो रहा है वह उस फ़ायदे को कमल को दे दे। तो ये क्षतिपूर्ति करने का कर्तव्य है। क्यों? क्योंकि आपने उसको निःशुल्क दिया था, दस दिन के टाइम पीरियड में दिया था, एक विनिर्दिष्ट समय आपके पास था कि आपने उसके लिए दिया था, लेकिन आपने बीच में उसको वापस मंगवा ली और उसकी वजह से उसको दूसरी जगह से किराए से लेना पड़ी, क्योंकि उसको तीन दिन का काम और उसका शेष बचा था और उसने साइकिल कहीं और से ली पंद्रह रुपये किराए से ली पंद्रह रुपये प्रतिदिन के हिसाब से, तो दस रुपये प्रतिदिन के हिसाब से उसने साइकिल ली थी। तो और इसने क्या करा था, उससे साइकिल वापस लेके पंद्रह रुपये प्रतिदिन के हिसाब से दे दी थी। तो यहाँ उसका कर्तव्य बनता है कि पाँच रुपये कमल को दे। अगला हमारा पॉइंट है पांचवा, असाधारण खर्चों का भुगतान करने का कर्तव्य। धारा एक सौ अट्ठावन के अंतर्गत उपनिधाता साधारण खर्चों का प्रतिसंदाय तो करेगा ही, जो एक साधारण खर्च दिख रहा है उसका तो वह प्रतिसंदाय करेगा ही, किंतु यदि कोई असाधारण खर्च भी किया है तो उपनिधाता उसे भी चुकाने के लिए बाध्य होगा। एग्जाम्पल देख लें, ए अपना घोड़ा बी को कलकत्ता से जयपुर पहुंचाने के लिए देता है। घोड़े को खिलाने पिलाने का खर्च ए देगा, लेकिन अगर रास्ते में घोड़ा बीमार हो गया तो उसके इलाज पर बी ने खर्च किया। अब घोड़ा रास्ते में बीमार हो गया तो वो उससे पैसे लेने तो आएगा नहीं, अपनी जेब के पैसे लगा के उसने उसका इलाज करवा दिया। अब ये एक ऐसा खर्चा था जो असाधारण खर्चा था, जो सोचा हुआ नहीं था। तो ऐसे खर्चे का फिर भुगतान कौन करेगा, ए करेगा, ये उसका कर्तव्य हो जाएगा। छठा पॉइंट है हमारा दूषित स्वामित्व द्वारा हानि के लिए क्षतिपूर्ति का कर्तव्य। धारा एक सौ चौसठ के अनुसार उपनिधाता उपनिहिति को ऐसी क्षति जो दूषित स्वामित्व के कारण उठानी पड़ी है क्षतिपूर्ति देगा। मतलब ऐसा स्वामित्व जो कि उसकी वस्तु थी ही ना। जैसे ए ने बी के पास एक टीवी उपनिधान के रूप में रखा जो ए का नहीं था। अब ए ने बी के पास एक टीवी रखा उपनिधान के रूप में, पर वो टीवी जो था वो ए का था ही नहीं। एक व्यक्ति था सी नामक, उसने बी के ऊपर वाद लगाया जिसके पास टीवी रखी हुई थी, और उसने वाद लगाकर इस प्रूफ कर दिया कि टीवी उसका है और वो टीवी लेके चले गया। तो ए जो है वो सब क्षतिपूर्ति देगा बी ने उसकी वजह से जो उठाई है। अब बी को जो क्षति जो क्षति हुई है, जो नुकसान हुआ है, जो उसने वाद दायर करा था उस वाद में भी उसके कुछ पैसे लगे थे, और जो उसने टीवी को जिस भी उद्देश्य के लिए अपने पास रखा था उसमें भी जो उसको क्षति हुई होगी वो सारी क्षतिपूर्ति वो ऐसे लेगा। और एक का ये कर्तव्य होगा कि वो दूषित स्वामित्व से हानि हुई है, उसने अपना स्वामित्व बताया था, दूषित स्वामित्व था उसका और उसकी वजह से हानि हुई थी, तो वो उसकी क्षतिपूर्ति करेगा। तो दोस्तों आज हमने भारतीय संविदा अधिनियम के अंतर्गत उपनिधाता के कर्तव्य को पढ़ा है। आपको मेरे वीडियो पसंद आ रहे हैं तो आप लाइक कमेंट शेयर करिएगा। धन्यवाद, शुक्रिया।